एक बार एक बहुत बड़ा बिजनसमेन एक छोटे से गाउं में जाता है उसका प्लान होता है कि उस गाउं में एक फैक्टरी लगानी है वो एक ऐसी जगे तक कहुच जाता है जहां पर उसके सामने नदी होती है और उसके सामने गाउं होता है अब उसके पास में दो आप्शन्स होते हैं एक कि वो सड़क के रास्ते से घूम करके उस गाउं तक पहुचे जिसमें करीब करीब आठ घंटे लगेगी क्योंकि डिरेक कोई रास्ता नहीं है वहां तक पहुचने का दूसरा कि सिरफ 20 मिनिट में एक नाव में बैठ करके उस नदी को पार करके उस गाउं तक पहुच जाएं तो अपना टाइम बचाने के लिए उसने उस नाव में बैठने का डिसीजन लिया वो नाव महुती छोटी सी थी जिसमें एक तरफ एक आद्मी बैठा था जो कि नाव चला रहा था और दूसरी तरफ ये बिजनसमें बैठा हुआ है तो नाव में बैठने के थोड़ी देर बाद उस बिजनसमें ने उस नाव वाले से पूछा तुझे पता है तरफ नाव में कौन बैठा है तो नाव वाले ने बड़े भोलेपन से कहा हाथ जोड़ करके नहीं साब मुझे नहीं पता आप कौन है तो बिजनसमें बोला अरे तू अखवार नहीं बढ़ता है क्या हर दूसरे दिन मेरी फोटो आती है अखवार में तो नाव वाला बोला अरे यसाब मुझे कहां पढ़ना लिखना आता है मैं बहुत छोटा सा था जब मेरे पिताजी गुजर गए थे तो अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए मैं बचपन से ही काम में लग गया और तभी मेरा स्कूल छूट गया ये सुन करके उस बिजनस्मेन ने उसका मजाख उड़ाते हूँ इसको कहा तुझे पढ़ना लिखना तक नहीं आता है ऐसी जिंदगी का क्या फाइदा ये सुन करके उस नाओ वाले को बुरा तो लगा लेकिन उसने कुछ नहीं कहा थोड़ी देर बाद वो बिजनस्मेन उस नाओ वाले से बोला अभी कुछी दिन बाद ये जो सामने तुझ जमीन देख रहा है यहाँ पर मेरी एक बहुत बड़ी फैक्टरी होगी जहाँ पर हमारे ब्रैंड की बिल्र वाटर की बॉटल्स बनेगी उस नाओ वाले को बात समय नहीं आई उसने का क्या बनेगा साथ तो बिजनस्मेन थोड़ा सा इरिटेट हो करके बोला कि हमारे यहाँ पर पानी की बोतले बनेगी जो तेरे गाओं में नहीं बिखेगी लेकिन शेरों में बहुत बिखती है अरे कभी तु शेर गया होगा तो तुने देखी होगी पानी की बोतले रखी होती है दुकानों पर फिर ओ नाओ वाला बोला अरे साब मुझे कैसे पता होगा मैं तु कभी इस गाओं से बाहर गया ही नहीं फिर ओ बिजनसमेन उसके पर हसते वे बोला तु कभी इस गाओं से बाहर तक नहीं गया तुझे पता ही नहीं की शेर क्या होता है अरे ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा है उसकी ये बात सुन करके उस नाव वाले को सच में लगने लगा कि मेरी जिंदगी शायद किसी काम की नहीं है अपनी इस सोच की वज़े से उसका नाव से ध्यान हटा और तब ही नाव की टक्कर हो गई एक बड़े से पक्तर से जिसकी वज़े से नाव में पानी भरने लगा और नाव डूगने लगी उस जगे पर पानी बहुत ही गहरा था और किनारा दूर था नाव वाले को समझ आगी है कि अब इस नाव को बचाने का कोई तरीका नहीं है और वो अपनी जान बचाने के लिए नदी में चलांग मारने ही वाला था तब ही उसनों उस बिजनस्मेंट से पूछा साहब आपको तैरना तो आता है ना तो बिजनस्मेंट घपरा करके बोला ऐसा क्यों पूछ रहे हूं मुझे तैरना नहीं आता है उसकी ये बात सुन करके नाओ वाले को हसी आगे और वो बोला अरे साहब आपको तैरना तक नहीं आता है ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा है ये सुन करके उस बिजनस्मेंट को अपनी गल्ती का हैसास हुआ और वो हाथ जोड़ करके उस नाओ वाले से बोला बिजनस्मेंट की भी जान बचाई तो इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख ले सकते हैं कि हमें जिन्दगी में कभी भी किसी कभी मजाक नहीं उडाना चाहिए या उसको अपने से कम नहीं समझना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता कि हमें कभ कहां कैसे किस की जुरत पड़ जाए